नमस्कार, गुड मॉर्निंग मेरे दोस्तों। सरकारी अलर्ट जेबी सर चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि 10th class का एग्जाम हुआ था, उसमें आप लोगों को protsahan rashi दी जाती है। 10th class जो भी फर्स्ट डिवीज़न और सेकंड डिवीज़न से जो भी स्टूडेंट पास होते हैं उन्हें protsahan rashi के रूप में दस हज़ार रुपये की राशि दी जाती है। ठीक है, तो उसके बारे में आज आप लोग को कुछ जानकारी दे देता हूँ। मैट्रिक का जो protsahan rashi की जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुकी है, तो आप लोग इस फॉर्म को भरें। तो भरने के लिए आप लोग को क्या-क्या ज़रूरत पड़ती है और ये फॉर्म कैसे भरा जाता है और ये फॉर्म में आप लोग को क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने पड़ते हैं, ये सब चीज़ों के बारे में आप लोग को मैं जानकारी आज देने वाला हूँ। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहें, लास्ट तक पूरा वीडियो देखें और आपको अच्छा लगे तो आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करें, लाइक कमेंट भी करें। ठीक है, तो आप लोगों को मैं इस इस वीडियो के माध्यम से 10th class protsahan rashi की जो फॉर्म आई हुई है उसके बारे में जानकारी दे देता हूँ। तो सबसे पहली बात है कि आप लोग 10th class में जो भी स्टूडेंट या फिर छात्र छात्राएं पास हुई है उसको ये फॉर्म को भरने की ज़रूरत है जो 2023 में पास हुए हैं। तो इस फॉर्म को भरने के लिए सबसे पहला चरण आप लोगों को पहले भरना होगा। ये फॉर्म दो चरण में भरी जाती है, जो पहले रजिस्ट्रेशन का होगा उसके बाद आप लोगों को फॉर्म apply की जाएगी। तो आप लोगों को पहले मैं पहले चरण के बारे में बता दूं कि सबसे पहले बात आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आप लोग आप लोग इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है, इसके, इसकी पहले आप लोग जांच कर लेंगे। जांच करने के लिए आप लोग इस पोर्टल पर जाएंगे तो आप लोग स्टूडेंट लिस्ट की एक ठो आपको ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग को कॉलेज स्कूल के बारे में जानकारी भरनी पड़ेगी कि आप लोग कौन से स्कूल से हैं। ठीक है, तो आप लोग उस अपना कॉलेज डालेंगे तो उसमें अपना नाम आप लोग सर्च करेंगे तो उसमें आप लोग का अपना नाम दिखाएगा। और एक तरीका है फॉर्म भरने के कि आप लोग फॉर्म का स्टेटस चेक करेंगे। सबसे पहले आप लोग फॉर्म भरे हैं या नहीं भरे हैं तो आप लोग फॉर्म को भरने का स्टेटस उसमें देता है ऑप्शन कि चेक स्टूडेंट फॉर्म स्टेटस एक ऑप्शन आता है, उसको आप लोग क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आप लोग को डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जाएगा। तो आप लोग वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे तो वहाँ पे आप लोग का अपना नाम दिखाएगा। अगर आप लोग एलिजिबल रहेंगे तो दिखाएगा, नहीं रहेंगे तो नहीं दिखाएगा। तो अगर आप लोग का अपना नाम दिखाता है और वहाँ पे लिखता है कि और फॉर्म is not submitted, तो आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। और जिनका भी लिख देता है कि आप लोग your form is submitted या फिर पेमेंट is done, बहुत लोग ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनका पैसा आ भी गया है, तो जिनका पैसा आ गया है वो इस फॉर्म को नहीं भरेंगे और जिनका पैसा नहीं आया है वो इस फॉर्म को भरेंगे। तो वहाँ पे दिखाएगा your payment is done, तो आप लोग इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, क्योंकि ये फॉर्म की छात्रवृत्ति जो है एक ही बार मिलेगी आप लोगों को, दोबारा इस फॉर्म में आप लोग नहीं भर सकते हैं। ठीक है, उनको भरेंगे। ठीक है, तो फॉर्म भरने के लिए आप लोग को सबसे पहली बात है कि अपना 10th class का जो मार्कशीट है और आधार कार्ड है, दोनों में डेट ऑफ बर्थ दोनों में डेट ऑफ बर्थ और नाम सेम होना चाहिए और आपका अकाउंट का नाम सेम होना चाहिए। अगर आप लोग ये तीनों में से किसी भी चीज़ में एक भी मिस्टेक होती है, स्पेलिंग मिस्टेक होती है, तो आप लोग इस फॉर्म को भर नहीं सकते हैं। अगर आप लोग इस फॉर्म को जैसे तैसे करके भर भी लिया है तो इस फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग ध्यान रखेंगे कि टेंथ क्लास का जो आपका नाम है, जैसे आपका नाम अमित हुआ तो आधार कार्ड में भी अमित, स्पेलिंग एक भी मिसमैच नहीं होनी चाहिए। डेट ऑफ बर्थ जैसे आप लोग को मानते हैं कि एक एक दो हज़ार दो हज़ार है, तो आप लोगों का आधार कार्ड में भी एक एक दो हज़ार होना चाहिए। इसमें भी आप लोग को एक भी डेट इधर उधर होगा तो आप लोग इस फॉर्म को भर नहीं सकते हैं, क्योंकि इस फॉर्म का जो नियम है, सबसे पहले आपका नाम मांगेगा, फादर नाम मांगेगा, पिता का नाम मांगेगा, फिर डेट ऑफ बर्थ मांगेगा। ठीक है, उसके बाद आप लोग को अपना जो मैट्रिक में नंबर आया है वो नंबर डालना होगा। उसके बाद आप लोगों को जेंडर चूज करनी होगी। उसके बाद आप लोगों को शादीशुदा है या नहीं है उसके बारे में आप लोगों को हमेशा नो ही करना है, तो मतलब नो का ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप लोगों को आधार वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन देगा, तो आधार वेरिफिकेशन में ही आप लोग फंसेंगे अगर नाम गलती रहेगा तो, क्योंकि आधार वेरिफिकेशन में सबसे पहले आपको आधार पर जो लिखा हुआ है वो नाम आएगा, फिर आपका डेट ऑफ बर्थ मांगेगा। जैसे ही आप लोग का और आपका जो डेट ऑफ बर्थ का जो लास्ट ईयर है वो मांगेगा। जैसे ही आप लोग वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपका सर्वर से मैच करेगा, तो आप लोग को वहाँ पे वेरीफाइड दिखाएगा। अगर आप लोगों को सर्वर से मैच नहीं करता है तो आप लोग को वहाँ पे नॉट वेरीफाइड का ऑप्शन दे दिया जाएगा। जैसे ही नॉट वेरीफाई आता है तो आप लोग का फॉर्म भरने का तरीका वहीं पे से रुक जाता है। तो आप लोग सबसे पहले बात ध्यान देंगे कि आप लोग का दोनों डॉक्यूमेंट सेम होना चाहिए। अगर सेम नहीं है तो आप लोग जा करके आधार केंद्र पर जाके आप लोग टेंथ का मार्कशीट से सुधार करवा लें। अगर बिना सुधार करवाएं फॉर्म भरेंगे तो आप लोग फंस सकते हैं फॉर्म भरने में, या फंस जाएंगे ही, हंड्रेड परसेंट मैं कहता हूँ। तो आप लोग सबसे पहले फॉर्म को मतलब आधार कार्ड को टेंथ क्लास के मार्कशीट के अनुसार चेंज करा लें, उसके बाद फॉर्म भरें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अभी फॉर्म तो स्टार्ट हुई है, अभी बहुत दिन चलेगा, एक महीना डेढ़ महीना चलेगा, तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जैसे ही जैसे कि जिनका आधार कार्ड सही है उनके लिए मैं बता देता हूँ कि जिनका आधार कार्ड और टेंथ का मार्कशीट सही है उनका वेरीफाई होने के बाद आप लोगों को बैंक का अकाउंट डालना है। बैंक का अकाउंट डालने के बाद आप लोग नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो आप लोग पहला चरण पास कर जाएंगे। ठीक है, पहला चरण आप लोग रजिस्ट्रेशन का करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग को वहाँ पे ऑप्शन दिया जाएगा कि अभी आपका फॉर्म पूरा नहीं हुआ है, विभागीय सत्यापन का इंतजार करें। और विभागीय सत्यापन के बाद आप लोग को एक मैसेज भेजा जाएगा जो यूज़र आईडी और पासवर्ड के रूप में रहेगा। उससे लॉगिन करने के बाद आप लोग को सेकेंड चरण का फॉर्म भराएगा। ठीक है, तो आप लोग अगर रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो आप लोग को सेकंड चरण के लिए मैसेज का वेट करना पड़ेगा। मैसेज आने में कम से कम 10 से 15 दिन का समय लगता है, उतना दिन आप लोग वेट करेंगे, फिर मैसेज आएगा तो आप लोग आप फॉर्म भरने के लिए आगे बढ़ेंगे। तो आप लोग इस फॉर्म को दो चरण में भरेंगे। तो जो मैंने पहला चरण के बारे में बताया है कि थोड़ा सा ही मिस्टेक नहीं होना चाहिए, तो मिस्टेक नहीं होना चाहिए, आप लोग ध्यान देंगे। मेरा बस इस वीडियो का यही मकसद है कि आप लोग को पैसा मिले, आप लोग खुश रहें और आप लोगों को सरकारी लाभ जो मिलता है वो मिल जाए।
अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा भी लगा हो तो आप लोग अपने दोस्तों को शेयर करेंगे, लाइक और कमेंट ज़रूर करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है कि मैं अगला वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। वीडियो में और लेकर आऊँगा जो लाइव भरते हुए आप लोग को मैं बताऊँगा, तो उसके लिए आप लोग वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी साइट जो खुला हुआ है, हाँ मैंने एक बात कहना भूल गया हूँ कि अभी जो साइट आप लोग के लिए खुला है 10th class के लिए, वो साइट में कुछ प्रॉब्लम है, तकनीकी समस्या है, क्योंकि आधार मोबाइल वेरिफिकेशन में आपको ओ टी पी थोड़ा देर से गिर रहा है और ओ टी पी डालने का ऑप्शन भी नहीं दे रहा है, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर लेंगे, अभी तो स्टार्ट ही हुई है, थोड़ा देर है, दो चार दस दिन के बाद आप लोग फार्म भरेंगे तो बेटर काम करेगा। तो आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर लें, ज़्यादा हवा आने की ज़रूरत नहीं है कि अभी तक ओ टी पी क्यों नहीं जा रहा है, तो ज़्यादा आप लोग परेशान नहीं हो। आप लोग को पैसा जो आप लोग को हक है वो आपको मिलेगा। साइट को खुलने दीजिए, परेशान नहीं हो, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट अभी बहुत दिनों से परेशान घूम रहे हैं, सारे साइबर कैफ़े का चक्कर लगा रहे हैं, कहीं से भी कोई न्यूज़ मिले कि फॉर्म भरा रहा है या नहीं भरा रहा है, तो हाँ आप लोग के लिए फॉर्म का डेट आ गया है, तो आप लोग फॉर्म भरने के लिए तैयार रहें। इसमें आप लोग को कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्यूमेंट के बारे में बता देता हूँ कि इसमें आप लोग को कोई डॉक्यूमेंट ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको आधार कार्ड और मैट्रिक का मार्कशीट और कुछ भी डॉक्यूमेंट इसमें देने की ज़रूरत नहीं है, और पासबुक, बस तीन चीज़ आप लोग को लेकर जाना है, और मोबाइल ईमेल आईडी लेकर जाना है, और फॉर्म आप लोग को भरा जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए मेरा वीडियो बस इतना ही। बाय, थैंक यू, धन्यवाद।